हेलो दोस्तों, welcome back to our channel. It's a Moil placement services and we are a free jobs provider. तो आज भी हमेशा की तरह आपके लिए लेके आए हैं एक न्यू वैकेंसी जिसमें हमें कोई भी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड नहीं है। मीन्स ना ही इंग्लिश चाहिए, ना ही कोई पर्टिकुलर लैंग्वेज चाहिए, ना ही कंप्यूटर स्किल्स चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, ना ही कोई क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है। तो इस टाइप की जॉब पाने के लिए प्लीज़ इस वीडियो को कंप्लीट देखें और उसमें क्या-क्या वैकेंसीज़ हैं, किस टाइप के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कौन-कौन कैंडिडेट किस-किस लोकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, वो सब आप इस वीडियो में जानेंगे। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ इस चैनल को लाइक करिएगा ताकि आपके पास हमारे अपडेट्स आते रहें, टाइम टू टाइम आप, आप, आपको ये नोटिफिकेशन मिलते रहें। और आप जैसा भी कर रहे हो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करते हो, बहुत से कैंडिडेट हमें कॉल करते हैं कि हमें आपकी वीडियो इन फ्रेंड के थ्रू मिली है, उन फ्रेंड के थ्रू मिली है, हमें आपके स्क्रीनशॉट व्हाट्सएप पे इन फ्रेंड्स के थ्रू मिले हैं, या मेरे ब्रदर ने, मेरी सिस्टर ने, बहुत सारे हमारे पास ऐसे मैसेजेस आते हैं। तो वो सब आपकी वजह से पॉसिबल है क्योंकि आप लोग इतना सपोर्ट कर रहे हो। तो वैसा ही सपोर्ट बनाई रखिएगा। और मैं स्टार्ट करता हूँ। जो हमारे पास वैकेंसी है वो है field executive and delivery boy. दो वैकेंसीज हमारे पास हैं। पहली है फील्ड एग्जीक्यूटिव, जिसमें हमें minimum 15 to 18 field executive required हैं दिल्ली एनसीआर और मेरठ में। दूसरी जो वैकेंसी है वो है डिलीवरी बॉय की, इसमें हमें 20 डिलीवरी बॉय रिक्वायर्ड हैं गुड़गांव और दिल्ली एनसीआर के लिए। तो स्टार्ट करता हूँ पूरी डिटेल के साथ। सबसे पहले में हम आते हैं फील्ड एग्जीक्यूटिव। फील्ड एग्जीक्यूटिव का वर्क क्या होता है? सपोज हमारा कोई वर्क है, बैंकिंग का है, ट्रांसपोर्ट का है, या किसी भी सेगमेंट में हमारा कोई वर्क है, तो अब फील्ड जो फील्ड एग्जीक्यूटिव रहेगा, अगर वो बैंकिंग सेक्टर का है तो सपोज उसको फील्ड से रिलेटेड कोई काम करने है, सपोज कहीं की फाइल लेके आनी है, या कोई चेक सबमिट करना है, या बैंक से रिलेटेड, ऑफिस से रिलेटेड कोई टास्क कंप्लीट करना है, तो उनका काम रहेगा कि वो फील्ड में जाएंगे, अपने क्लाइंट से मिलेंगे, जो वहाँ पे उनका वर्क है, सपोज चेक सबमिशन का है, चेक कलेक्शन का है, पेमेंट कलेक्शन का है, या कोई अदर वर्क है, या ट्रांसपोर्ट में रिलेटेड है तो ट्रांसपोर्ट में गाड़ी की एंट्री करना, वहाँ पे प्रॉपर माल पहुँच गया है, ट्रक लोड हो गया है, नहीं हुआ है, कहाँ से निकल रहा है, क्या है, सारी डिटेल वगैरह वो अपना हैंडल करते हैं। तो ऐसा ही वर्क जो हमारे पास रहने वाला है वो है ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड। तो जो फील्ड एग्जीक्यूटिव हमें रिक्वायर्ड है वो है फील्ड ऑफ ट्रांसपोर्ट, मतलब हमें गाजियाबाद, मेरठ, इन लोकेशन के लिए, गुड़गांव, इन लोकेशन के लिए हमें फील्ड एग्जीक्यूटिव रिक्वायर्ड हैं, जिनकी क्वालिफिकेशन कोई मैंडेटरी नहीं है, कोई उनकी क्वालिफिकेशन हमें रिक्वायर्ड नहीं है, बस उनको हिंदी अच्छे से बोलनी आती हो और कैंडिडेट थोड़ा कॉन्फिडेंट हो, मतलब वो जाके क्लाइंट से बात कर सके, फेस टू फेस मीट कर सके, उनको अपना जो वर्क के लिए वो आए हैं वो उनको डिस्क्राइब कर ले, बस इतना सा वर्क है। इसके लिए जो फील्ड एग्जीक्यूटिव के लिए जो सैलरी रहने वाली है वो है अप टू फिफ्टीन थाउजेंड, पंद्रह हज़ार तक। मतलब डिपेंड करेगा कैंडिडेट के ऊपर, अगर वो एक्सपीरियंस है तो कंपनी पंद्रह भी दे देगी, अदरवाइज़ तेरह चौदह जितने में भी कंपनी को कैंडिडेट लगता है वो उन्हें हायर कर लेंगे। बस इसमें कुछ ही स्किल्स रिक्वायर्ड हैं, आप कॉन्फिडेंट होने चाहिए, आपको लोकेशन का नॉलेज हो। अगर आपको सपोज़ आप गाज़ियाबाद में रहते हैं और आप, आपको गाज़ियाबाद की लोकेशन की नॉलेज नहीं है तो कंपनी आपको हायर नहीं करेगी। अगर आप मेरठ से हैं, अगर आपको मेरठ की नॉलेज नहीं है तो भी कंपनी आपको हायर नहीं करेगी। तो पहली मैंडेटरी थिंग्स is कि आपको लोकेशन का प्रॉपर नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि आप वहाँ रहते हो तभी आपको, तभी तो आप फील्ड में जा पाओगे। अगर आपको पता ही नहीं है कि गाज़ियाबाद में सेक्टर इतना कहाँ है, जो भी है वो कहाँ है, तो आप कैसे वहाँ पे जाओगे? आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। पहुँच तो हर कोई जाता है लेकिन टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन अगर आपको लोकेशन की प्रॉपर नॉलेज होगी तो आप टाइमली उस काम को कंप्लीट कर सकोगे। इसमें हमें कोई क्वालिफिकेशन नहीं चाहिए, बस कुछ पॉइंट्स जो मैंने आपको बताए वो मैंडेटरी हैं। दूसरा आता है एज। एज का यहाँ पे थोड़ा सा इशू है, बिटवीन 25 टू 40, 25 से 40 साल के बीच के कैंडिडेट ही इसमें फील्ड एग्जीक्यूटिव में हमें रिक्वायर्ड है, इससे ना ज़्यादा ना ही कम। तो केवल जो जिनकी age bracket between 25 to 40 है वही कैंडिडेट इसमें अप्लाई करें। लैंग्वेज का कोई इशू नहीं है, हिंदी वाले कैंडिडेट उन्हें हिंदी आना कंपलसरी है, कोई भी और लैंग्वेज आती हो नहीं, लेकिन हिंदी आना कंपलसरी है। तो इस वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर दे दूंगा, आप डायरेक्टली हमारे टीम को कॉल कर सकते हो। हाँ, एक पॉइंट और कि अभी मेरे पास कुछ मैसेजेस आए हैं कि हमारी टीम कॉल पिक नहीं करती है। मैं आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था यार, सपोज़ अगर आप ऑफिस टाइम पे कॉल कर रहे हो, हमारे पास चार से पाँच नंबर मैंने आपको दे रखे हैं, उनमें से अगर एक नहीं मिलता है तो आप दूसरा ट्राई कर सकते हो, तीसरा ट्राई कर सकते हो, लेकिन उनका एक टाइमिंग है। अब एक कैंडिडेट, कुछ कैंडिडेट हमें कॉल करके नाइट में कॉल कर रहे हैं कि इलेवन ओ क्लॉक कि हमें जॉब बताओ। यार हर कोई फ्री नहीं है, हमारे रिक्रूटर है उनका भी टाइमिंग है। उनको आप सुबह दस बजे से शाम को पाँच बजे के बीच किसी भी टाइम कॉल करो। अगर वो उनका कॉल बिजी आ रहा है तो it not means कि वो आपका कॉल नहीं पिक कर रहे हैं, वो दूसरी कॉल पे हैं इसलिए वो पिक नहीं कर रहे हैं। तो आप उनसे टाइम ले लो, उनको व्हाट्सएप पे मैसेज करो कि I am trying to call you many times, please respond.
वो आपको डेफिनेटली कॉल बैक करेंगे। अगर नहीं हो रहा है तो आप दूसरे दोबारा उनको ट्राई करो, मैसेज करो, वो करेंगे आपको कॉल, ठीक है। तो इस बात का थोड़ा सा ध्यान रखिए, हो सकता है वो दूसरी कॉल पे बिजी हों, इसीलिए वो आपका कॉल पिक नहीं कर पा रहे हैं। तो उनको व्हाट्सएप करिए, ट्राई करिए, वो आपका कॉल ज़रूर पिक करेंगे या वो कॉल बैक ज़रूर करेंगे। दूसरी जो वैकेंसी है हमारे पास डिलीवरी बॉय। डिलीवरी बॉय हमें रिक्वायर्ड है गुड़गांव, नोएडा, दिल्ली, इन तीन लोकेशन के लिए। इसमें जो सैलरी रहने वाली है वो है बारह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में, मतलब बारह हज़ार से चौदह हज़ार के बीच में, प्लस पेट्रोल, जो भी कन्वेंस वगैरह का जो भी होता है वो कंपनी प्रोवाइड करेगी। जो इसमें प्रोडक्ट रहने वाले हैं वो है एक तो फूड प्रोडक्ट, दूसरा है कंप्यूटर एसेसरीज एंड तीसरा जो प्रोडक्ट है वो थोड़ा लॉजिस्टिक वगैरह का कुछ सामान है, उसकी डिलीवरी है। तो इन तीन लोकेशन के लिए हमें डिलीवरी बॉयज़ रिक्वायर्ड हैं। उनके पास अपना बाइक, स्कूटर कुछ भी हो, उनके पास अपना व्हीकल होना मैंडेटरी है। सेकंड थिंग, उनके पास लाइसेंस कम से कम वन ईयर पुराना लाइसेंस होना चाहिए, कम से कम वन ईयर, और उनके पास अपनी व्हीकल होनी चाहिए with all documents. All documents means कि उनके पास कम्प्लीटली अपने व्हीकल के डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, अपना आधार कार्ड होना चाहिए, अपना ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए, क्योंकि इस काम में आपको ऑन द रोड रहना पड़ेगा और ट्रैफिक रूल्स के अकॉर्डिंग चलना होगा, अदरवाइज़ आपका चालान कट सकता है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान रखिएगा। और इसमें मैंने आपको सैलरी बता दी है। इसमें भी आपको अप्लाई करने के लिए आप हमारी टीम को कॉल करें, वो आपको रिस्पॉन्ड करेंगे, वो आपको बताएंगे कि आपको कब और कहाँ इंटरव्यू के लिए जाना है, कैसे जाना है, क्या आपको डिटेल्स अपने साथ कैरी करनी है। तो दोस्तों, इन वैकेंसी को आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट हमें कॉल करें और हमें इस हमारे लिए हमारे पास जो वैकेंसी है उनमें अप्लाई करें। एक चीज़ और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो भी नंबर हमें आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं, आप अगर उन पे कोई कैंडिडेट हम कोई भी रिक्रूटर कॉल पिक नहीं कर रहा है, ऑड आवर्स हैं, मतलब 10 बजे से पहले या फाइव ओ क्लॉक के बाद, तो आप उस पर व्हाट्सएप करिए, अपना रिज्यूमे व्हाट्सएप कर दीजिए और किस जिस भी प्रोफाइल के लिए आप वैकेंसी, जिस भी प्रोफाइल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, वो भी आप नीचे से लिख दीजिए। सपोज आपने डिलीवरी बॉय के लिए अप्लाई किया है तो आप रिज्यूम के साथ या अपने ड्राइविंग लाइसेंस के साथ नीचे से लिख दीजिए फॉर डिलीवरी बॉय, या मैं डिलीवरी बॉय के लिए अप्लाई कर रहा हूँ। ऐसी अदर भी वैकेंसीज हैं, उन पर भी आप सेम वर्क कर सकते हो अगर आप ऑफिस आवर्स में कॉल नहीं कर रहे हो, ऑड आवर्स में कॉल कर रहे हो तो, क्योंकि ऑड आवर्स में कॉल पिक होना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, इसी के साथ मिलता हूँ न्यू वीडियो के साथ। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। तब तक के लिए बाय बाय।